फ्रेंड्स, सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि किसी भी फ़ोन में लॉक लग जाता है और वो लॉक कोई सभी लोग भूल जाते हैं, जैसे कि हम भूल जाएं या तो फिर आप भूल जाएं या तो आपके साथ में जो लोग हैं वो भूल जाएं। जैसे कि ये देख रहे देख रहे हमारे हाथ में एक स्मार्टफोन है, यहाँ पे छः डिजिट का Password लगा हुआ है और ये Password हम नहीं जानते हैं और आप भी नहीं जानते हैं। अगर आपके साथ ये सिचुएशन हो चुका है तो मैं आपको एक ऐसा मेथड बताऊंगा, उस मेथड से आप चुटकियों में किसी भी फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप चुटकियों में अनलॉक कर सकते हैं। आपके फ़ोन में जो भी लॉक लग गया है उसको अनलॉक करने के लिए आपको सर्विस सेंटर नहीं जाना होगा और आपको कहीं नहीं जाना होगा। देखिए, अगर आप इस काम के लिए सर्विस सेंटर जाएंगे तो वहाँ पे आपका काम होगा, लेकिन वहाँ पे आपसे पैसे खर्च होंगे। मीन्स सर्विस सेंटर वाला आप पे पैसे भी चार्ज करेंगे, आपके mobile का जो डाटा है, प्राइवेसी डाटा, आपका पर्सनल डाटा, वो डिलीट हो जाएगा। मीन्स आपके फ़ोन को पूरा फॉर्मेट मार के दे देंगे और तीन सौ से पाँच सौ रुपया चार्ज करेंगे। तो फ्रेंड्स, पाँच सौ रुपया तो दूर की बात है, Santech Info आप सभी को अभी से एक रुपया भी खर्च नहीं होने देंगी, ये मेरा गारंटी है आज से और अभी से। तो चलिए, ऐसा क्या ट्रिक है आप सीख लीजिए, आपको फ्यूचर में काम आएगा। हो सके आप किसी भी पर्सन को सिखा सकते हैं और एक आप अच्छे स्मार्टफोन का यूजर बन सकते हैं। जी तो चलिए, ऐसा क्या स्टेप है सीख लीजिए। यार देख रहे हैं हमारे हाथ में एक स्मार्टफोन है, यहाँ पे छः डिजिट का Password लगा हुआ है। इस Password को हमको reset karna है बिना डाटा डिलीट किए हुए। देखिए, सर्विस सेंटर वाले हर फोन को जो अनलॉक करते हैं फॉरगॉट pin pattern password को, वो अपने सॉफ्टवेयर के थ्रू, ऑनलाइन के थ्रू करते हैं और डाटा केबल लगा के करते हैं। फिलहाल हमारे हाथ में देख रहे जो हाँ हैंडसेट है, हमारे टेबल पर ना तो लैपटॉप है, नहीं इसमें एक्स्ट्रा एप्लीकेशन है, नहीं किसी तरह का डाटा केबल यहाँ पर लगा हुआ देख रहे, सिर्फ और सिर्फ मेरे हाथ में एक स्मार्टफोन है। यहाँ पे देखिए स्क्रीन, देखिए करना क्या ये सीख लीजिए। आपको यहाँ पे तीन चार बातों की ज़रूरत है, ध्यान देने की ज़रूरत है, जो बहुत ही केयरफुली है। पहला पहला बात आपको ये देखना है कि आपके फ़ोन में सिम है कि नहीं है। बहुत सारे लोग ये करते हैं, जो लॉक लग जाता है, जिनके फ़ोन लॉक लग जाता है, वो बहुत बहुत सारे लोग सिम निकाल लेते हैं ताकि उनका जो कॉल है कॉल होते। देखिए यहाँ पे नो सिम है, देख रहे हैं यहाँ पे सिम निकला हुआ है। तो फ्रेंड्स आप भी सिम निकाल लीजिएगा अपना फ़ोन से, इस तरह से सिम निकल जाएगा। तो ऊपर से स्क्रीन को स्वाइप कीजिएगा और इस तरह से नोटिफिकेशन पैनल होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है एयरप्लेन मोड पे। इस तरह से इस तरह से जैसे ही क्लिक हो जाएगा आपको यहाँ से चल जाइएगा, जैसे ही स्वाइप कीजिएगा ऊपर से और नीचे से ऊपर, तो एक यहाँ पे खुल जाएगा इंटर वाला Password. देखिए इंटर Password मांग रहा है। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है, एक इंटर Password और दूसरा ऑप्शन है इमरजेंसी कॉल। तो आप इमरजेंसी कॉल की तरह से सिलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज। इस पेज पे आपको ये कोड डायल करना है। ये कोड सिंपल सा कोड है और जो मैं डिजिट डायल कर रहा हूँ आपको भी यही डायल करना है। और यहाँ पे आपको इस तरह से कॉल वाला जैसे ही प्रेस करेंगे ओके देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पे आपको बिना डरे हुए पास कर देना, यानी ओके कर देना। One two three four five six seven eight and nine, nine bar click करना। आपके पास कोई भी फ़ोन हो, ओप्पो, वीवो, सैमसंग, पोको, कोई भी फ़ोन हो, ये ट्रिक सभी फ़ोन में काम करेगा। बस कुछ आगे का स्टेप है जो मैं आपको बताऊंगा, आपको सब वो भी चेक करना होगा। ये देखिए, जब जैसे ही ये, ये कोड पे जैसे ही आपका स्टेप कंप्लीट हो जाए, इस कोड को यहाँ से हटा दीजिएगा। एक फाइनल कोड है जिसको बोलते हैं master unlocking code, star hash eight double nine. और हैज देखिएगा, मैं जैसे ही हैज प्रेस करूँगा ये फ़ोन इमरजेंसी कॉल्स ओनली के पेज से चला जाएगा आपका इंजीनियर मोड वाले पेज पे। देख रहे हैं इंजीनियर मोड वाले पेज पे यहाँ पे चला गया। अब इस पेज पे आपको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना है, जानकारी है तो ही छेड़छाड़ करें, नहीं तो Santech Info जितना बता रही है तब उसी स्टेप को फॉलो कीजिए, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। अब देखिए हमारे हाथ में जो हैंडसेट है अभी तक हमको नहीं पता है कि इसमें कौन सा एंड्रॉयड वर्जन है। आपके पास जो हैंडसेट है अभी तक हमको भी नहीं मालूम है कि आपके पास कौन सा हैंडसेट है और उस हैंडसेट में कौन सा एंड्रॉयड वर्जन एक्टिव है। उसको पहले चेक कीजिए। उसको चेक करने के लिए देखिए नंबर ऊपर से नंबर फाइव पर दिया हुआ ऑप्शन है जिसका नाम है सॉफ्टवेयर वर्जन, इसको क्लिक कर लीजिएगा इस तरह से। और यहाँ पे आपको दिख-, देखने के लिए मिलेगा एंड्रॉयड वर्जन। देख रहे हैं यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन इलेवन है, तो आप भी अपने फ़ोन में क्रॉस चेक कीजिए और बताइए कि एंड्रॉयड वर्जन इलेवन है कि नहीं है। अगर इलेवन है तो सेम ट्रिक, ये सेम ट्रिक आपको काम करेगा। अगर डिफरेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट कीजिएगा, हमारी टीम आपको आपके हैंडसेट का अकॉर्डिंग हेल्प कर देगी और सोल्यूशन भी दे देगी हंड्रेड परसेंट। यहाँ पे देखिए जब एंड्रॉयड वर्जन इलेवन है तो आपको मिलेगा एक ब्रांच वर्जन। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा ब्रांच वर्जन, जो यहाँ पे अभी तक हमको नहीं मिला, ये रहा ब्रांच वर्जन मिल, मिल, मिल गया है। और यहाँ पे देखिएगा पॉइंट जीरो फाइव है, तो यहाँ पे one two three four five, five बार यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपका पॉइंट जीरो सिक्स रहे तो सिक्स बार क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे फाइव बार है, मैं पाँच बार यहाँ पे क्लिक किया। अब इस पेज से यहाँ से बाहर आ जाना है। जैसे ही आप पेज से बाहर आ जाएंगे फिर से होम वाला पेज पे चल जाएंगे और यहाँ से ऊपर से नंबर फोर पे दिए हुए ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे second option, second page open हो जाएगा। सेकंड वाला ऑप्शन पे चल जाइएगा जिसका नाम है डिवाइस टबिंग, और यहाँ पे चल जाइएगा एम सेंसर। एम सेंसर को क्लिक कीजिएगा और देख देखिएगा कि आपका एक्स वाई जेड इस तरह से सिंक्रोनाइज हो रहा है कि नहीं है और आपका एम सेंसर वन फिफ्टी से ज़्यादा है कि नहीं है।
एंड्रॉयड वर्जन 11 में 150 से ज़्यादा होना बहुत ज़रूरी है। फिलहाल हमारे हैंडसेट में 150 से ज़्यादा देख रहे हैं। और यहाँ पे आपको पाँच से छः छः सेकंड होल्ड करके छोड़ना है। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाए समय, इसको बैक कीजिएगा और यहाँ पे जायरोस्कोप देख रहे हैं ये वाला ऑप्शन जायरोस्कोप, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन को क्लिक करना है। पहले टेस्टिंग देखना है, आपका हैंडसेट टेस्टिंग होगा। टेस्टिंग के बाद देखिएगा पास है कि फेल है। देखिए टेस्टिंग हुआ, हाँ टेस्टिंग हुआ और टेस्टिंग के बाद यहाँ पे पास हो गया। फ्रेंड्स देखिए टेस्टिंग के बाद पास हो गया। जब पास हो जाए तो यहाँ से बैक कीजिएगा, यहाँ से बैक कीजिएगा और एक अदर नाम का पेज खोजना है। इसी पेज पे मिलेगा अदर नाम का पेज, विषयन है, ये है आपका कम्युनिकेशन डबिंग, ये मिल गया अदर नाम का पेज। इस पेज पे आपको करना या करना क्या है, ऊपर से दिए हुए option second option read write important lock test, इसको क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ओके कर दीजिएगा। ओके जैसे ही कीजिएगा इस तरह से रॉन्ग पासवर्ड आपके फ़ोन में आ जाएगा। तो समझ जाइएगा कि आपका फ़ोन 80% अनलॉक हो हो गया। अब डाटाबेस वर्जन पे one two three four five five बार क्लिक करना है और उसके बाद reading reset complete indicator check कर लीजिए कि आपका फ़ोन पास हुआ कि नहीं हुआ। जब पास हो जाए इस तरह से तो समझ जाइए आपके फ़ोन में जो भी लॉक लगा हुआ है वो सब का सब हट गया, जैसे कि pin, Pattern, पासवर्ड और साथ में फेस लॉक और Fingerprint भी। जी हाँ, अब देखिए होम मेनू बटन को प्रेस कीजिएगा और देखिएगा कि ये फ़ोन अनलॉक हो गया। देख रहे हैं ये फ़ोन अनलॉक हो गया बिना डाटा डिलीट किए हुए। तो फ्रेंड्स अगर आपका हो गया है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कमेंट कीजिए, हमारी टीम आपको हंड्रेड परसेंट हेल्प करेगी। तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक ज़बरदस्त न्यू ट्रिक के साथ। तो आप इसी तरह से हमारे वीडियो पे बने रहिए, हमारे चैनल पर बने रहिए। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। मैं मोबाइल से रिलेटेड नए नए ट्रिक रेगुलरली पोस्ट करता हूं आप सभी के लिए, और जिससे कि आप सभी को हेल्प हो, आप भी कुछ सीखें अपने लाइफ में। तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक ज़बरदस्त ट्रिक के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।